Hello everyone, welcome to only IAS. Date है आज की ट्वेंटी फर्स्ट September 2020 और स्वागत है आपका Prelim Booster News Discussion में। हमारा पहला आर्टिकल है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन। इसके अंदर ये न्यूज़ में इसलिए रहा है क्योंकि हाल फिलहाल में यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने ये अनाउंस किया है कि हम ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के लिए आठ इंडियन बीचेस को प्रपोज कर रहे हैं। अब यहाँ पर जो ये आठ बीच हैं उनमें से नाम तो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक बार आप सुन लीजिए। गुजरात में शिवरापुर है, शिवराजपुर है, दमन एंड दीव में गोखला, कर्नाटका का कसारकोड और पुदुबिद्री, केरला का कप्पाड, आंध्र प्रदेश का ऋषिकोंडा, ओडिशा का गोल्डन बीच और अंडमान एंड निकोबार का राधानगर बीच। ये नाम अगर आपको नहीं भी याद होते हैं तो भी कोई इशू नहीं है। बात इतनी होनी चाहिए कि आपको पता हो कि ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन एक्चुअल में क्या होता है। देखो, ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि हम किसी चीज़ को सर्टिफाई कर रहे हैं। सर्टिफाई क्या करते हैं तो इसमें जो भी बीच, केवल बीच ही नहीं, इसके अलावा अगर और भी कुछ मरीन टाइप की कुछ चीज़ें होती हैं या फिर समझ लो कि बोटिंग टूरिज़्म ऑपरेटर है कोई, तो ऐसे कोई भी रीज़न है जहाँ पर ऐसे बीच से हम रिलेट कर सकते हैं उनको, मरीन है कोई रीज़न, ऐसे रीज़न्स को हम इको लेवल का सर्टिफिकेशन देते हैं। इको लेवल का सर्टिफिकेशन का मतलब ये है कि हम यूजुअली ये देखते हैं कि क्या ये सभी जो ये बीच एरियाज़ हैं, क्या ये इन्वायरमेंट को डिग्रेड तो नहीं कर रहे हैं। बात आती है कि ये सर्टिफिकेशन देता कौन है, तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये सर्टिफिकेशन देता है foundation of environmental education F E E. ये डेनमार्क कोपेनहेगन में बेस्ड है और ये एक non governmental not for profit organisation है। ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि हर देश के अलग अलग जगहों को ये सर्टिफिकेशन देता है। इसके अलावा इसका ओरिजिन 1985 में फ्रांस के अंदर से हुआ था और 1987 के आने के साथ ही यूरोप इसको इम्प्लीमेंट भी कर रहा है और यूरोप के बाहर 2001 से ये दूसरे जगह पर इंटरनेशनली भी ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन देता है। क्राइटेरिया क्या होता है? चार मेजर हेड्स हैं जिनके ऊपर ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन ध्यान देता है। सबसे पहला कि हम जो भी रीज़न देख रहे हैं, क्या वहाँ पर लोगों को एजुकेट किया जा रहा है क्या कि हमें गंदगी नहीं फैलानी है, हमें कचरा उस जगह पर नहीं फेंकना है, ऐसे इन्वायरमेंटल एजुकेशन और इन्फॉर्मेशन दिए गए हैं क्या उस जगह पे। दूसरा कि वहाँ पर जो भी बेदिंग वाटर क्वालिटी है वो सही है, नहाने का पानी साफ़ है, स्वच्छ है कि नहीं। साथ ही साथ इन्वायरमेंट के लिए मैनेजमेंट और कंजर्वेशन के लिए क्या किया गया है, और साथ ही साथ चौथे नंबर पर कि वहाँ पर बीचेस में सेफ्टी और सर्विसेज के लिए क्या किया गया है। इन्हीं चार पैरामीटर्स पर ये ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन दिया जाता है। फिलहाल अभी जो सबसे highest number of blue flag certification किसी कंट्री में है तो वो स्पेन का है। इसके अलावा ग्रीस और फ्रांस स्पेन के बाद आते हैं।
हमारा अगला टॉपिक ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन जैसा ही है, बीम्स, जिसका फुल फॉर्म है beach environment and aesthetic management services. नाम से इसका जो भी इसके अंदर का मैटर है वो आपको पहले ही क्लियर हो गया होगा। हाल फिलहाल में union ministry of environment forest and climate change ने इंडिया के अंदर इको लेबल बीम्स लॉन्च किया है। जिस हिसाब से एक ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन भी इको लेबल को मार्क करता था, आप समझ लो उसी का इंडियन वर्जन है ये। यहाँ पर ministry of environment forest and climate change ने अपने integrated coastal zone management project के अंदर में बीम्स को स्टार्ट किया है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव वही है कि हम जितने भी हमारे कोस्टल वाटर्स हैं उनको सबसे पहले साफ बनाएंगे, पॉल्यूशन फ्री बनाएंगे। साथ ही साथ वहाँ पर हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करेंगे। जो भी बीच फैसिलिटीज़ हम देते हैं उसको हम प्रोटेक्शन मेजर लेंगे। साथ ही साथ कोस्टल इकोसिस्टम को कंजर्व भी करेंगे और वहाँ के जो भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको भी प्रोटेक्ट करेंगे। ये प्रोग्राम बीच रिक्रिएशन के लिए है और साथ ही साथ नेचर के साथ एक हारमोनी बननी चाहिए, मतलब डेवलपमेंट कितना भी हो जाए लेकिन इससे नेचर पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए, बुरा प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। अगला आर्टिकल हमारा माउंट एवरेस्ट के मेजरमेंट से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में चाइना और नेपाल ने साथ में माउंट एवरेस्ट को फिर से मेजर, उसकी हाइट को, उसके एलिवेशन को फिर से मेजर करने का डिसाइड डिसीजन लिया है। माउंट एवरेस्ट जो है, जिसको नेपाल में सागर माथा के नाम से भी जानते हैं, वो हमें पता है कि अर्थ का हाईएस्ट माउंटेन है, सी लेवल के ऊपर देखा जाए तो। यहाँ पर ये आपको पता है कि ये माउंट एवरेस्ट नेपाल में और चाइना के बॉर्डर पर लोकेटेड है। चाइना और नेपाल के बीच में ये रीज़न बताया जाता है कि सबसे पहले जब हम इसका मेजरमेंट कर रहे थे, कब किया था? 1953 में। कौन किया था? ये इंडियन नेपालीज थे तेंजिंग नॉर्गे, आप लोगों ने बचपन से ही इनका नाम सुना होगा, और एक न्यूजीलैंड के एडमंड हिलरी थे। इन्होंने जब इसको मेजर किया 1953 में तो उस टाइम रिकॉर्ड किया गया कि भाई इसकी हाइट जो है वो 8848, मतलब कि 8848 मीटर्स है। और इसके बाद जो वर्ल्ड का सेकंड हाईएस्ट माउंटेन है के टू, जिसको हम लोग गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जानते हैं। अब यहाँ पर एक बात और है कि इसका नाम एवरेस्ट क्यों पड़ा? उस टाइम पर अब जैसे यहाँ पर सागर माथा है, वैसे चाइना में इसको कुछ और नाम से जाना जाता है, तिब्बत में इसका कुछ और नाम है। माउंट एवरेस्ट तो एक कॉमन नाम है जो सभी पूरे वर्ल्ड में बोलते हैं। इंडिया में जैसे हिमालय रेंज है, चलो इंडिया में तो माउंट एवरेस्ट ही बोलते हैं। फिर यहाँ पर जो ये नाम है एवरेस्ट, ये पड़ा कैसे? तो नाइनटीन्थ सेंचुरी में, मिड नाइनटीन सेंचुरी में जब इसको पहली बार स्केल किया गया था तो उस टाइम पर सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया के पद पर सर्व कर रहे थे सर जॉर्ज एवरेस्ट। इन्हीं के नाम पर ये पर्वत का नाम पड़ गया। अब मुद्दा ये आता है कि जब हमने ऑलरेडी इसका मेजरमेंट कर रखा है तो इसको दोबारा से मेजर करने की ज़रूरत क्यों पड़ रही है? देखो, ये तो हमें पता है कि हमारा जो इंडियन प्लेट है वो यूरेशियन प्लेट से लगातार टक्कर कर रहा है, ठीक है। इससे क्या होता है कि ऐसा बोला जाता है कि माउंट एवरेस्ट की हाइट इससे बढ़ जानी चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए चूँकि पहली बार जब इसको हम 1956 से ही ये मानते आ रहे हैं कि हिमालय की हाइट 8848 मीटर ही है, तो अब हो सकता है कि ये चेंज हो गया हो। और साथ ही साथ हमें ये भी पता है कि 2015 में नेपाल में हैवी अर्थक्वेक आया था, इसके वजह से भी हाइट हो सकता है चेंज हुआ हो। लेकिन मुद्दा अभी भी एक बड़ा बनता है, वो ये है कि हम आखिरकार हाइट किसको कंसिडर करेंगे, मतलब हाईएस्ट पीक पॉइंट होगा वो किसको कंसिडर करेंगे हम? क्या हम रॉक पॉइंट को कंसिडर करें या फिर जो हाईएस्ट स्नो पॉइंट है उसको कंसिडर करें? तो एक नेपाल की टीम है जिन्होंने अभी हाल फिलहाल में 2019 में, 2019 में इसको मेजर किया और मई 2020 में वापस से चाइना ने एक एक्सपीडिशन कैरी आउट किया था। लेकिन चाइना जो है वो अपने येलो सी को सी लेवल मान रहा है और नेपाल बे ऑफ बंगाल वाले कोस्ट को सी लेवल मान रहा है। तो उसके रेफरेंस में हो सकता है कि इनके जो लेवल हैं या फिर जो हाइट ये मेजर करते हैं वो डिफरेंट हो। माउंट एवरेस्ट का जो पहला सर्वे है उस मिशन के अंदर वर्ल्ड का हाईएस्ट पीक 1847 में ये बताया गया कि भाई माउंट एवरेस्ट है। उसके पहले जो है वो लोग सोचते थे जो कंचनजंगा है जिसकी हाइट इस टाइम 8582 मतलब 8582 मीटर्स है, वो वर्ल्ड का हाईएस्ट पीक है। लेकिन उसके बाद जब यहाँ पर एंड्रयू वॉग थे जिन्होंने ये टीम लीड की थी 1847 में, इन्होंने बताया कि नहीं नहीं, एवरेस्ट जो है वो सबसे है। इसको हम उस टाइम पर पीक 15 का नाम देते थे, पीक की पीक 15 सबसे ज़्यादा ऊंचा पर्वत है। यहाँ पर एक आप रेंज देख सकते हो हमारे ग्रेटर हिमालयाज़ के पोर्शन में कौन-कौन से आते हैं। नंगा पर्वत से ये इधर से स्टार्ट होता है। इसके बाद जो आपको याद करने वाले नाम हैं वो है अन्नपूर्णा, धौलागिरी, मानसालू, मकालू, माउंट एवरेस्ट और कंचनजंगा। ये कुछ नाम आप याद कर सकते हो। आपको ये पता होना चाहिए कि सेकंड हाईएस्ट पीक जो है वो माउंट केटू है और थर्ड हाईएस्ट पीक कंचनजंगा है। इसके बाद यहाँ पर एक चीज़ की और चर्चा हुई सर्वे ऑफ इंडिया की। तो सर्वे ऑफ इंडिया जो है वो इंडिया का नेशनल सर्वे और मैपिंग ऑर्गेनाइजेशन है। ये department of science and technology के अंडर में काम करता है। 1767 में ये इस्टेब्लिश किया गया था और ये माना जाता है कि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर साइंटिफिक डिपार्टमेंट के नाम पर सबसे ओल्डेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। इसका हेडक्वार्टर देहरादून उत्तराखंड में है और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को एडवाइस करता है कि हम जियोडेसी या फिर फोटोग्रामेट्री या फिर मैपिंग या फिर मैप रिप्रोडक्शन में कैसे काम कर सकते हैं और उसमें ये सर्वे करता है। यहाँ पर नाम लिया हमने जियोडेसी। जियोडेसी का क्या मतलब है कि ये एक प्रकार का ऐसा साइंस है जिसके अंदर हम लोग अर्थ के ज्योमेट्रिक शेप के बारे में समझते हैं, उसको मेजर करते हैं, देखते हैं कि स्पेस और ग्रेविटी फील्ड के ओरिएंटेशन में क्या ये चेंज हुआ है, अगर चेंज हुआ है तो कितना हुआ है, और उसको मेजर करते हैं। फोटोग्रामेट्री का मतलब है कि हम लोग फोटो की सहायता से, मतलब फोटोग्राफ्स की सहायता से हम लोग कुछ मेजरमेंट्स करते हैं। तो सैटेलाइट से जो भी इमेजेस पिक होती हैं उसके बेसिस पर भी हम कुछ मेजरमेंट अगर करते हैं तो उसको फोटोग्रामेट्री बोलते हैं।
अगला आर्टिकल हमारा डनाइड एग फ्लाई से रिलेटेड है। Danaid egg fly recently news में रहा क्योंकि इसको कॉर्नेल यूनिवर्सिटी ने अभी हाल फिलहाल में ऑब्जर्व किया है जब वो लोग रेयर साइटिंग ऑफ बर्ड्स के लिए एक ऑब्जर्वेशन ले रहे थे वहाँ पे। हालांकि ये मुद्दा इंपॉर्टेंट नहीं है। डनाइड एग फ्लाई जो है वो बटरफ्लाइज की लार्जेस्ट फैमिली से बिलोंग करता है जिसका नाम ये लिखा हुआ है निम्फेलिडे। निम्फेलिडे जो है इसकी खासियत ये होती है, या फिर हम स्पेसिफिकली डनाइड एग फ्लाई की बात करें तो इसमें इसके जो पैर होते हैं आगे के, वो आगे के ब्रश लाइक स्ट्रक्चर में होते हैं, मतलब ब्रश फुटेड होते हैं, तो इसीलिए ये थोड़ा यूनिक है और काफ़ी बड़ा है। इसका हैबिटेट जो है वो किसी भी ओपन कंट्री का इनहेबिटेंट हो सकता है, मॉडरेट रेनफॉल वाले रीजन में पाया जाता है, अफ्रीका, एशिया और ऑस्ट्रेलिया रीजन में। Wild life protection act of India 1972 के अंतर्गत इसको प्रोटेक्टेड का दर्जा दिया गया है और आईयूसीएन रेड लिस्ट में ये नॉन इवेल्युएटेड है। फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर जो डनाइड एग फ्लाई हैं वो एक प्लेन टाइगर बटरफ्लाई होती है, बहुत ही जहरीली ये बटरफ्लाई होती है, उससे ये मिमिक करते हैं जो इनकी फीमेल्स होती हैं, इसीलिए अपीयरेंस में ये कभी-कभी हम लोग धोखा खा सकते हैं। हालांकि ये सारे फीचर्स जो हैं वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आप एक बार सुने भी रहोगे तो भी आपको एग्जाम टाइम में स्ट्राइक कर ही जाएगा। अगला आर्टिकल हमारा बायोटेक किसान प्रोग्राम से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में ministry of science and technology ने एग्रीकल्चर में बायोटेक्नोलॉजी के चलते कुछ अच्छा योगदान देने के लिए 310 मतलब कि 310 करोड़ का एक फंड एलोकेट किया है। यहाँ पर बायोटेक किसान प्रोग्राम के अंदर में अभी तक जो भी ऑर्गेनिक फार्मिंग हम कर रहे थे, इसमें बायोटेक्नोलॉजी का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, इसी के बारे में बात की जा रही है। बायोटेक कृषि इनोवेशन साइंस एप्लीकेशन नेटवर्क, ये फुल फॉर्म है बायोटेक किसान का, और इसमें फार्मर्स के साथ मिलकर और उनके द्वारा भी ये पूरा का पूरा प्रोग्राम डेवलप किया जा रहा है। मतलब कि ये एक प्रकार का फार्मर सेंट्रिक स्कीम है। बायोटेक किसान प्रोग्राम अपने आप में एक पैन इंडिया प्रोग्राम है जो कि हब एंड स्पोक मॉडल पर बेस्ड है। अब यहाँ पर बात ये होती है कि हब एंड स्पोक मॉडल क्या होता है कि आप समझो कि एक बीच में कोई एक सेंटर है और इससे बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेजेस में बहुत सारी चीज़ें कनेक्ट हो जाएंगी। तो साइकिल का पहिया जैसे होता है और उसकी तीलियाँ होती हैं, इसी जैसे हब एंड स्पोक मॉडल होता है कि मान लो यहाँ पर प्रोडक्शन सेंटर है, ये सारे के सारे प्रोडक्शन सेंटर बीच में मिलके एक सेंटर बनाएंगे जहाँ पर कुछ और प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस होंगे और ये फिर बाद में यहीं से आउटपुट निकलेंगे। तो इसको बोलते हैं हब एंड स्पोक मॉडल। ये एक यूनिक फीचर है। इसके अंदर क्या होता है बायोटेक किसान प्रोग्राम के अंदर कि हम लोग एक लीडरशिप चुनते हैं, मतलब कि एक लीडर को चुनते हैं, वो लोकल किसी भी जेंडर में हो सकता है और वो क्या करेगा कि लोगों को ट्रेन करेगा या नॉलेज प्रोवाइड करेगा, मतलब कि नॉलेज का ट्रांसफ़र करेगा। ये बताएगा कि फार्म फार्मिंग में हम लोग कैसे साइंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बताएगा कि हम लोग वाटर, सॉइल, सीड या मार्केट को पढ़ते हुए, उनकी प्रॉब्लम्स को समझते हुए उनके समाधान को कैसे समझ सकते हैं। मतलब हम सिंपल सॉल्यूशन पर डिपेंड रहेंगे इसमें। यहाँ पर इस पूरे स्कीम में इस बात पर फोकस किया जाएगा कि सबसे पहले तो हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी की मदद से फार्मिंग में जितनी भी प्रॉब्लम है उसको हम समझें और बाद में उनका सरल सॉल्यूशन प्रोवाइड करें।
बायोटेक किसान जो है ना, वो ऐसी टेक्नोलॉजी के पीछे पड़ा हुआ है जिसमें हम लोग जॉब्स को भी सिक्योर कर सकें, फार्मर्स के बेहतर लाइवलीहुड की भी बात कर सकें और जितने भी ऐसे स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं उनको फ़ायदा पहुंचा सकें। ओवरऑल ऐसे आठ बायोटेक किसान हब्स हैं जिनको एग्रोक्लाइमेटिक जोन्स के अंतर्गत बनाया जा रहा है। अगला आर्टिकल हमारा वैभव समिट से रिलेटेड है। वैभव यहाँ पर हो सकता है कि कैपिटल लेटर्स में लिखना चाहिए क्योंकि ये एक प्रकार का एब्रीविएशन है। वैभव का मतलब आप यहाँ से देखिए, ये है वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक समिट। नाम से ही पता चल रहा है कि अगर वैश्विक लिया गया है तो मतलब हम लोग देश दुनिया से साइंटिस्ट की बात कर रहे हैं और भारतीय वर्ड जुड़ा हुआ है तो मतलब हम लोग हमारे जितने भी ऐसे वैज्ञानिक लोग हैं, जितने भी साइंटिस्ट हैं जो कि ओवरसीज़ हैं या फिर रेसिडेंट इंडियन हैं जो कि बाहर किसी बड़े यूनिवर्सिटी में काम कर रहे हैं, तो उनको हम लोग बुलाएंगे। ये पूरा का पूरा समिट कब ऑर्गेनाइज होगा? ये महात्मा गांधी के बर्थ एनिवर्सरी पर, मतलब कि 2 अक्टूबर 2020 को वैभव समिट को हम इनाग्रेट कर रहे हैं। अब इसके अंदर यही है कि इन सभी वैज्ञानिकों को हम अपने यहाँ बुलाएंगे और देखेंगे कि जो भी हमारा क्वांटम टेक्नोलॉजी है या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की फील्ड है या फिर मशीन लर्निंग की बात आ जाए, कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज़ की बात आ जाए, इन सब जगहों पर हम इनसे बातचीत करेंगे, इनको रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारे रिसर्च एंड डेवलपमेंट फील्ड में आप भी योगदान दीजिए, आप हमें कुछ सिखाइए, अच्छी बातें बताएं, जिससे कि हम इन साइंस एंड डेवलपमेंट के अंदर में ये जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट का प्रोग्रेस है इसको हम लोग और तेज़ी से इंक्रीज़ कर सकें। एम यही है कि हम लोग इंडियन डायस्पोरा को इन्वॉल्व करके कुछ अच्छी चीज़ें डेवलप करना चाहते हैं, अपने एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस और इंडियन रिसर्च इंस्टीट्यूशंस को एक लीड देना चाहते हैं। इसको ऑर्गेनाइज कौन कर रहा है? तो इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी और ऐसे दूसरे एकेडमिक ऑर्गेनाइजेशंस, साथ ही साथ department of science and technology भी है और डीआरडीओ भी है, defence research and development organisation. अगला आर्टिकल हमारा नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क से रिलेटेड है। नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क उड़ीसा में है। अब यहाँ पर बात ये आ रही है कि हाल फिलहाल में दो स्लॉथ बियर्स हैं। स्लॉथ बियर्स कौन होते हैं पता है आपको? जो कि इंडियन में जिसको हम लोग भालू बोलते हैं। ऐसे हर बियर भालू नहीं होता है, ये स्लॉथ बियर्स को ही हम भालू बोलते हैं। हिंदी में जो हम भालू बोल रहे हैं इसको हम लोग कॉमन लैंग्वेज में हनी बियर बोलते हैं। ठीक, ये जो इसका साइंटिफिक नेम है हनी बियर का वो है मिलर्सिस यूर्सिनस। बहुत कठिन नाम है, हालांकि आपको याद नहीं करना है लेकिन आप जानते रहिए बस। इसके अलावा ऐसी दूसरी बहुत सारी आठ स्पीशीज़ होती हैं बियर्स की जो कि अलग-अलग ट्रॉपिकल और sub tropical regions of India and Sri Lanka में बेस्ड हैं। यहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए कि जो स्लॉथ बियर है इसका आईयूसीएन रेड लिस्ट में वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर में आता है, साइट्स की लिस्टिंग में ये अपेंडिक्स वन में है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर में शेड्यूल वन का जानवर है। प्रॉब्लम क्या हो गई? प्रॉब्लम ये हुआ कि हैबिटेट लॉस आपको पता ही है क्यों हो रहा है, क्योंकि इनके बॉडी, बॉडी पार्ट्स की लोग पोचिंग करते हैं।
पोचिंग करने का मतलब ये है कि इनको लोग मार डालते हैं। कभी-कभी इनको सर्कस में परफॉर्मेंस करने के लिए भी लोग पकड़ लेते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि ये अपने अग्रेसिव बिहेवियर के लिए मतलब क्रॉप्स वगैरह डैमेज कर देते हैं तो लोग इनको हंट कर देते हैं, मतलब मार डालते हैं, इसलिए भी ये लॉस में है। यहाँ पर हमें नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क उड़ीसा के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना चाहिए क्योंकि अपने आप में बहुत यूनिक जूलॉजिकल पार्क है ये। इसकी शुरुआत हुई थी 1960 में, इस टाइम इसको इनॉग्रेट किया गया था। उड़ीसा के भुवनेश्वर शहर से 15 किलोमीटर दूरी पर है। इसके जो मेंबर हैं, ये इंडिया का पहला ऐसा जू बना था जिसको वाजा मतलब कि World Association of Zoos and Aquarium में मेंबरशिप मिली थी। वाजा जो है वो एक प्रकार का ग्लोबल अलायंस है जिसके अंदर नेशनल फेडरेशंस, जूज, एक्वेरियम या फिर दूसरे रीजनल एसोसिएशंस के साथ मिलके ये बात पर ध्यान दिया जाता है कि जो भी नेचुरल हैबिटेट है जानवरों का, उनको हम कंजर्व करेंगे, इवन जानवरों का भी ध्यान रखेंगे। मतलब कि ये ध्यान देते हैं कि जानवरों से कुछ भी बुरा बर्ताव तो नहीं रखा जा रहा है। ये समझिए कि ये जो नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क है ये इंडियन पैंगोलिन और वाइट टाइगर का भी लीडिंग जू ब्रीडिंग सेंटर है। इसके अलावा यहाँ पर leopards, mouse deer, lions, rattle और वल्चर्स की भी ब्रीडिंग होती है। ये वर्ल्ड का पहला ऐसा कैप्टिव क्रोकोडाइल ब्रीडिंग सेंटर बना था 1980 में और साथ ही साथ इसी पार्क के अंदर में एक state botanical garden of Nandankanan है जो कि ओडिशा का एक नेचर एजुकेशन सेंटर है और यहाँ पर बहुत सारे प्लांट्स की स्पीशीज़ को हम लोग कंजर्व करते हैं। बात करें कुछ क्वेश्चंस की, देख लेते हैं फटाफट से। एफ ई ई मतलब foundation of environment education, inter government organisation है जिसका हेडक्वार्टर कोपेनहेगन डेनमार्क में है। तो एक तो गलत हो गया, ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन नहीं बल्कि नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ये स्टेटमेंट फॉल्स है। Survey of India, national survey of mapping organisation, ministry of earth science के अंदर में आता है, तो ये स्टेटमेंट भी फॉल्स हो जाएगी। क्यों? क्योंकि department of science and technology के अंदर में है ये, ministry of science and technology, ये भी स्टेटमेंट फॉल्स हो गया। Sloth bears I U C N red list में वल्नरेबल हैं, तो बिल्कुल सही बात है, ये ट्रू स्टेटमेंट। इसके अलावा ये बोला गया नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क आंध्र प्रदेश में है, नहीं ओडिशा में है, ये स्टेटमेंट फॉल्स है। वैभव समिट के बारे में बोला गया है कि ये एक ग्लोबल समिट है जिसमें साइंटिस्ट और एकेडमिशियंस जो ओवरसीज और रेसिडेंट इंडियन हैं उनको बुलाया जाएगा, तो मतलब ये स्टेटमेंट सही है, ये स्टेटमेंट ट्रू है। तो बस आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you very much for listening it very patiently friends, have a nice day.